रिश्तेदारों के दुर्व्यवहार से परेशान और बेसहारा बुजुर्गों के लिए देवास में वृद्धाश्रम संचालित होता है। यह आश्रम ऐसे बुजुर्गों के लिए सालों से सहारा बना हुआ है। ऐसे लोगों को वृद्धाश्रम में सेवा दी जा रही है। कोई भी परेशान बुजुर्ग हो, जब दुर्व्यवहार से तंग आ जाता है तो वृद्धाश्रम का सहारा ले लेता है। इसी कड़ी में आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे वृद्धाश्रम की अनोखी कहानी।
तर्पण बिना मोक्ष अधूरा, KNN news की खास खबर। देवास के वृद्ध आश्रम के सेवक दिनेश चौधरी करते आ रहे हैं यह नेक कार्य। 19 वर्षों से वृद्ध आश्रम में मृत्यु हुए लोगों का 16 श्राद्ध में तर्पण। इस वर्ष भी किया जाएगा वृद्धाश्रम में शांत हुए तीन वृद्धों का तर्पण। देवास के मीठा तालाब पर वृद्धाश्रम में बुजुर्गों की सेवा करने के उद्देश्य से पिछले कई सालों से शहर से वृद्धाश्रम संचालित हो रहा है। यहाँ सालों से वृद्धाश्रम में बुजुर्गों की सेवा हो रही है। वर्तमान में वृद्धाश्रम में अड़तीस बुजुर्ग रहते हैं, जिसमें महिला व पुरुष दोनों शामिल हैं। कोरोना संकट के दौर में यहाँ रहने वाले सभी बुजुर्ग बेसहारा वहाँ पर सेवा कार्य करने वाले दिनेश चौधरी से बहुत खुश हैं और यह कहते सुने गए कि जिनके आगे पीछे कोई नहीं है, उनके आगे वृद्धाश्रम में सेवा दे रहे दिनेश हैं। साथ ही यहाँ समय समय पर चिकित्सालय उपचार भी दिए जाते हैं। यहाँ मनोरंजन एवं व्यायाम के लिए सभी सुविधाएं हैं। यहाँ कई तरह के भक्तिभाव से संबंधित कार्यक्रम भी होते रहते हैं ताकि बुजुर्गों को कोई तकलीफ ना हो। यहाँ ठहरे हुए बुजुर्गों का समय पर खाना, चाय व नाश्ता होता रहता है। वृद्धाश्रम में ठहरे बुजुर्गों का कहना है कि उन्हें यहाँ किसी प्रकार की तकलीफ नहीं है। वृद्ध आश्रम तो उनका एकमात्र सहारा है, क्योंकि इसके अलावा इस दुनिया में उनका और कोई नहीं है। बेसहारा लोगों की बचपन और बुढ़ापा काफ़ी खराब रहता है। युवावस्था व जवानी बेहतर गुजरती है, लेकिन बुढ़ापा अभिशाप बन जाता है। ऐसे समय में उन्हें वृद्धाश्रम का सहारा मिला, जो किसी पुत्र से कम नहीं है। यहाँ उन्हें तमाम सुविधाएं मिलती हैं। पिछले 19 वर्षों से वृद्ध आश्रम में कार्य करने वाले दिनेश चौधरी वहां पर रहने वाले बुजुर्गों की मृत्यु के बाद उनका मृत्यु तिथि के मुताबिक तर्पण भी करते हैं। उनका कहना है कि पितृ तर्पण के लिए सनातन धर्म में पितृपक्ष का खास महत्व है। इसके तहत हर वर्ष वृद्धाश्रम में शांत हुए बुजुर्गों का अमावस्या के दिन तर्पण करते हैं। चौधरी ने हमारे संवाददाता को बताया कि मान्यता है कि जो व्यक्ति इन सोलह दिनों में अपने पितरों की मृत्यु तिथि के मुताबिक तर्पण करता है, उसे पितरों का आशीर्वाद मिलता है।
ऐसे व्यक्ति से उसके पितृ प्रसन्न होकर अपने जीवन की सभी अड़चनों को दूर कर देते हैं, क्योंकि मृत्यु के देवता यमराज सभी आत्माओं को पृथ्वीलोक पर भेजते हैं। इस समय यह सभी आत्माएं अपने परिवारजनों से अपना तर्पण लेने के लिए धरती पर आती हैं। ऐसे में जो व्यक्ति अपने पितरों का श्राद्ध तर्पण नहीं करता है, उसके पितृ उससे नाराज हो जाते हैं, जिसके चलते हमारे वृद्ध आश्रम में जितने भी बुजुर्ग रहते हैं उनकी मृत्यु के बाद उनका तर्पण मेरे द्वारा किया जाता है। साथ ही वृद्ध आश्रम में जो बुजुर्ग अपने प्राण त्याग देता है उनका भी विधिवत अंतिम संस्कार के अलावा अस्थि विसर्जन के साथ सारे कार्यक्रम वृद्ध आश्रम के दिनेश चौधरी द्वारा किए जाते हैं। इसके अलावा वृद्ध आश्रम के चौधरी ने यह भी बताया कि प्रतिवर्ष वृद्ध आश्रम में रह रहे बुजुर्गों को धार्मिक यात्राओं पर ले जाया जाता है।
दादाजी बताइए, आप वृद्धाश्रम में हैं, चूँकि इस समय सोलह श्राद्ध चल रहे हैं और यहाँ पे जो आपके कर्ता धर्ता दिनेश जी हैं, ये तर्पण करते हैं। इसके अलावा कोई बुजुर्ग अगर इस वृद्धाश्रम में शांत होता है तो उसका अस्थि विसर्जन भी करते हैं और सारा विधि विधान से करते हैं। क्या मानते हैं इस चीज़ को और आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
ये सब सारा कार्यक्रम दिनेश चौधरी करते हैं और ये तर्पण वगैरह जो भी विधि है विधान संस्कार के वो भी पूरा करते हैं। उसके उपरांत आत्मा को शांति के लिए जो भी उनका अपने हिंदू धर्म में क्रियाक्रम होता है उसके हिसाब से मुंडन वगैरह ये वो सब करते हैं और उससे हमसे शांति मिलती है हम लोगों को।
पर हिंदू शास्त्रों में लिखा है कि तर्पण किए बगैर मोक्ष अधूरा है।
हाँ जी हाँ, तर्पण बिना मोक्ष नहीं होता है, अपना जीवन अधूरा रहता है।
पर मैंने दिनेश भैया जितने सालों से कर रहे हैं इतने लोगों का, तो क्या आप बताना चाहेंगे?
जी। हमको दिनेश चौधरी हर विषय से अच्छे हैं। अभी संकट की घड़ी चार पाँच महीने चली है, हमको अच्छा रखा, किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं हुआ। रात में देखने आते हैं, दवा गोली पूछते हैं। दूसरी चीज़ है कि हम इस वक्त स्वस्थ हैं, किसी प्रकार का टेंशन नहीं है और बढ़िया है। अपने आप को वो संकट में जूझते रहे लेकिन हमको स्वस्थ रखा है।
कहीं ना कहीं आपको आपके घर वालों की याद आती होगी।
आता है साहब, लेकिन हमें सबसे ज़्यादा कि हमको घर वालों ने ठुकराया और दिनेश चौधरी ने हमको गले लगाया। हम सब भूल जाते हैं, दिनेश चौधरी याद आते हैं हमको।
अभी आप कैरम खेल रहे हैं, कैरम खेलते खेलते कहीं ना कहीं ऐसा बोलता है कि उम्र बचपन की, जवानी बचपन की लग रही इस कैरम के लिए।
हाँ, ये खेलते खेलते कोई भी गेम बस वक्त गेम्स वगैरह बहुत कराते हैं, हमको अपना बचपन याद आ जाता है कि हम अपना बचपना भूल जाते हैं और उस बचपने में घुल जाते हैं। ऐसा महसूस होता है कि हम अभी जवान हैं।
आप कैरम खेल रहे हैं, आपकी रानी किसकी हुई अभी तक?
अभी तो बीच में पड़ी हुई, अभी किसी की नहीं हुई है।
चलिए, आपका नाम?
रवि प्रकाश ठाकुर।
दादा बताइए, अब आप एक्सरसाइज कर रहे हैं वृद्धाश्रम में, कैसा क्या लग रहा है आपको?
बहुत बढ़िया लग गया था।
इस समय सोलह श्राद्ध का समय है और यहाँ पे ऐसा बताया जाता है कि तर्पण किया जाता है जो बुजुर्ग शांत हो जाते हैं।
हाँ।
इस विषय पे आपका क्या कहना है?
हमारे दिनेश चौधरी साहब सब पूरा तर्पण करते हैं। वो सब पूरा विधि विधान से सब कार्यक्रम करते हैं। वो उनकी अर्थी भी ठंडी करने के लिए उज्जैन ले जाते हैं। सब कार्यक्रम करते हैं विधि विधान से। वो पूरा हमारे बच्चे को हम भूल चुके हैं। दिनेश चौधरी याद आता है। और दिनेश चौधरी हमारी सेवा में बिल्कुल अटेंड खड़े रहते हैं और हमेशा आके पूछते हैं कि आपकी तबीयत तबीयत कैसी ठीक है। ये कोरोना काल चल रहा है। कोरोना में बहुत बढ़िया हम बिल्कुल स्वस्थ हैं। किसी बात की कोई तकलीफ़ नहीं। कोरोना किसी को, एक आदमी को भी नहीं। इतने पाँच छः महीने हो गए, पूरा कंट्रोल रखा और बहुत ही बढ़िया रखा। किसी से मिलने भी नहीं दिया और किसी को आने भी नहीं दिया। और बिल्कुल हम अटेंड रहे हैं यहाँ के।
क्योंकि अब अभी आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो कोरोना के लिए एक्सरसाइज भी ज़रूरी थी, और तो क्या आप प्रतिदिन करते हैं इसी एक्सरसाइज?
हाँ हाँ करते हैं सर। प्रतिदिन हाँ सुबह सुबह डेली करते हैं सर।
आपका नाम?
बाबूलाल जायसवाल।
ठीक। इस समय हम खड़े देवास के वृद्धाश्रम में। आपको बताना चाहेंगे खास बात यह है कि कोरोना काल में कई वृद्धों की सेवा वैसे तो वृद्धाश्रम वाले करती है, चूँकि इस समय को-, कोरोना काल के बाद में हम बात करेंगे, अभी सोलह श्राद्ध चल रहे हैं। इन सोलह श्राद्ध में देवास वृद्धाश्रम का ऐसा वाक्य है जो वास्तव में एक आंसू बहलाने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जो वृद्धाश्रम में सेवा देते हैं, जो सेवक है यहाँ के हैं दिनेश चौधरी जी, हमें उन-, उनके द्वारा से मालूम पड़ा है कि वो पितरों का तर्पण करते हैं। पितरों का तर्पण इस समय वृद्धाश्रम में जो तर्पण चल रहा है, गत वर्ष भी यहाँ पे कोई स्व-, अड़तीस लोगों में से कुछ लोग स्वर्ग, स्वर्गवासी हुए जिनका इस समय तर्पण होना चाहिए, क्योंकि वो तर्पण करने के लिए इनको तो वृद्धाश्रम में इनके प-, परिवारजन छोड़ जाते हैं या खुद आ जाते हैं मनमर्जी से अपनी, उसके बाद भी उनका तर्पण कहीं ना कहीं रहता है। हिंदू शास्त्र में इसका उल्लेख है कि तर्पण बिना मोक्ष अधूरा है। हम सीधे यहाँ पर बात करेंगे दिनेश चौधरी जी से कि उन्होंने यहाँ पे वृद्धाश्रम में तर्पण लोगों का किया है जो स्वर्गवासी हुए और अभी तक कितने लोगों का उन्होंने तर्पण करा है, क्योंकि तर्पण करना और उसको मोक्ष को शांति मिलना ये हिंदू शास्त्र में एक बड़ा उल्लेख है। हम सीधे इस वक्त दिनेश जी से ही बात करेंगे। दिनेश जी, आप बताइए, आप वृद्धाश्रम में कितने सालों से सेवा कर रहे हैं?
वृद्धाश्रम बसेरा में उन्नीस वर्ष हो गए यहाँ सेवा देते थे। अभी तक इसमें जो दिवंगत हुए वृद्धजन, पैंसठ वृद्धजन जो दिवंगत हुए, उनमें से तिरसठ वृद्धों का अभी तक विधिवत हर वर्ष उनका तर्पण किया जाता है। ओंकारेश्वर में या माँ शिप्रा शिप्रा जाके उनका तर्पण करते हैं। अभी तीन वृद्धों का और भी इस बार भी करना है तर्पण, भी अमावस्या के दिन उनका तर्पण किया जाएगा।
जिस तरह से आप बता रहे हैं कि मैं इस साल भी तर्पण करूंगा, ये तर्पण जो आपने करा है, आपको किसी ने बोला था या क्या आपने से क्या सोच के आपके क्या भाव थे कि आपने तर्पण करने का काम चालू करा वृद्धाश्रम में?
बचपन से ही से हमारे गांव में जो भी शांत होता है और हम जो देखते आए हैं, जो हमारे माता पिता ने जो मुझे सिखाया है, अपने परिवार वालों ने सिखाया है कि जो दिवंगत होता है उनके तीसरे करने के लिए उज्जैन जाते हैं, उनके अस्थियों का विसर्जन करते हैं, दसवें का कार्यक्रम करते हैं, ग्यारहवा बारहवा जो हम हमारे जो करते हैं हिंदू संस्कृति में वो क्या जाता है, बाद में हर वर्ष उनका तर्पण करने की एक प्रक्रिया होती है जो उनको मोक्ष मिलता है। तो इसी प्रक्रिया में हम वृद्धों को वृद्धाश्रम जो भी दिवंगत होते हैं उनके अस्थियाँ हम ये करते हैं, उसके बाद में तर्पण हर वर्ष करते हैं। वहाँ पंडित जी द्वारा पिंडदान वगैरह किया जाता है, अन्नदान भी जो किया जाता है वहाँ पे।
पिछले वर्ष कितने लोग शांत हुए और कितने लोगों का तर्पण करेंगे इस वर्ष आप?
इस पिछली बार भी आठ वृद्ध शांत हुए थे उस वर्ष में, तो उनका भी तर्पण किया था। इस वर्ष भी तीन वृद्ध दिवंगत हुए हैं, तो जो पिछले जो वृद्ध थे उनके साथ में इन तीन वृद्धों का भी तर्पण किया जाएगा।
दिनेश जी जैसे आप बता रहा है कि हिंदू शास्त्र में उल्लेख है तर्पण बिना मोक्ष अधूरा, क्योंकि मोक्ष अधूरा है, ठीक है, ऐसा मालूम पड़ा है कि पिछले वर्ष आपके पिताजी शांत हुए हैं, उस समय आपने उनका तर्पण करा, कहीं ना कहीं आपको इन बुजुर्गों की भी याद आई होगी वापस एक बार।
हाँ, क्योंकि वो ऐसी जगह होती है, ऐसे मानवीयता के भाव होते हैं उसमें, क्योंकि जो फादर शांत हुए तो उनका भी तर्पण करा, उन उन्हीं समय हम यहाँ के बुजुर्गों का भी करते हैं। तो ऐसा मतलब ऐसा होता है कि यार कहीं ना कहीं हमारे इतने माता पिता, मेरा बड़ा सौभाग्य है कि मुझे कहीं ना कहीं मेरे माता पिता ने अच्छे कर्म करे होंगे जो मुझे सेवा करने का मौका मिला और इन वृद्धों के आत्म शांति के लिए वो तर्पण का भी ईश्वर की वजह से ये ये मुझे बहुत ही मैं अपने आपको सौभाग्यशाली समझता हूँ कि जो मुझे इस परमात्मा ने मौका दिया और इनके तर्पण और आत्म शांति का मेरे द्वारा माध्यम बन के जो कार्य करवाया जा रहा है।
जिस तरह से दिनेश जी ने बताया कि मेरे को सौभाग्य है, मेरे पिता या माता का या मेरे परिवार का कोई अच्छा काम था जो मुझे इसमें मौका मिला ऐसा तर्पण और अच्छा काम करने का। अब हमको देखना है कि तर्पण जो होता है ये कितने समय तक यथावत इस वृद्धाश्रम में चलता है। और दिनेश जी से इसके बाद एक अलग सवाल और करेंगे कि यहाँ पे हमको कुछ वृद्धजन दिख रहे हैं जो कैरम खेल के अपना समय व्यतीत कर रहे हैं, उसके अलावा कोई वृक्षारोपण कर रहा है, कोई कुछ क्या कर रहा है। दिनेश जी, आपने कुछ ऐसी खास वृद्धाश्रम है कि इतने बुजुर्ग उनको संभालना कहीं आपको कहीं असुविधाएं भी आती होगी?
समय पे तो हाथी चूँकि ये क्या है कि जिलाधीश महोदय की देख रेख में वृद्धाश्रम का संचालन हो रहा है, सामाजिक न्याय विभाग सचिव और कलेक्टर साहब इसके अध्यक्ष हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत आती नहीं कि कलेक्टर साहब जो हैं सीधे सीधे इसको संचालन कर रहे हैं। कलेक्टर साहब से हमारी बातें भी होती हैं, कलेक्टर साहब की निगरानी में कलेक्टर साहब यहाँ जिलाधीश महोदय यहाँ आते भी हैं, इसलिए यहाँ कोई ऐसी परेशानी नहीं आती है।
जिस तरह दिनेश जी ने बताया कि कोई परेशानी नहीं होती है। देवास से KNN के लिए अमित बागलीकर। खास बात यह कि तर्पण बिना मोक्ष अधूरा। देवास।
क्योंकि वो ऐसी जगह होती है, ऐसे मानवीयता के भाव होते हैं उसमें, क्योंकि जो फादर शांत हुए तो उनका भी तर्पण करा, उन उन्हीं समय हम यहाँ के बुजुर्गों का भी करते हैं। तो ऐसा मतलब ऐसा होता है कि यार कहीं ना कहीं हमारे इतने माता पिता, मेरा बड़ा सौभाग्य है कि मुझे कहीं ना कहीं मेरे माता पिता ने अच्छे कर्म करे होंगे जो मुझे सेवा करने का मौका मिला और इन वृद्धों के आत्म शांति के लिए वो तर्पण का भी ईश्वर की वजह से ये ये मुझे बहुत ही मैं अपने आपको सौभाग्यशाली समझता हूँ कि जो मुझे इस परमात्मा ने मौका दिया और इनके तर्पण और आत्म शांति का मेरे द्वारा माध्यम बन के जो कार्य करवाया जा रहा है।
जिस तरह से दिनेश जी ने बताया कि मेरे को सौभाग्य है, मेरे पिता या माता का या मेरे परिवार का कोई अच्छा काम था जो मुझे इसमें मौका मिला ऐसा तर्पण और अच्छा काम करने का। अब हमको देखना है कि तर्पण जो होता है ये कितने समय तक यथावत इस वृद्धाश्रम में चलता है। और दिनेश जी से इसके बाद एक अलग सवाल और करेंगे कि यहाँ पे हमको कुछ वृद्धजन दिख रहे हैं जो कैरम खेल के अपना समय व्यतीत कर रहे हैं, उसके अलावा कोई वृक्षारोपण कर रहा है, कोई कुछ क्या कर रहा है। दिनेश जी, आपने कुछ ऐसी खास वृद्धाश्रम है कि इतने बुजुर्ग हो उनको संभालना कहीं आपको कहीं असुविधाएं भी आती होगी?
समय पे तो आती, चूँकि ये क्या है कि जिलाधीश महोदय की देख रेख में वृद्धाश्रम का संचालन हो रहा है, सामाजिक न्याय विभाग सचिव और कलेक्टर साहब इसके अध्यक्ष हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत आती नहीं कि कलेक्टर साहब जो हैं सीधे सीधे इसको संचालन कर रहे हैं। कलेक्टर साहब से हमारी बातें भी होती हैं, कलेक्टर साहब की निगरानी में कलेक्टर साहब यहाँ जिलाधीश महोदय यहाँ आते भी हैं, इसलिए यहाँ कोई ऐसी परेशानी नहीं आती है।
जिस तरह दिनेश जी ने बताया कि कोई परेशानी नहीं होती है। देवास से KNN के लिए अमित बागलीकर। खास बात यह कि तर्पण बिना मोक्ष।
KNN news के लिए देवास से अमित बागलीकर की रिपोर्ट।